Types of Problem कौन-कौन सी Problem है और ये Concurrency का मतलब क्या है Concurrency मतलब जब Multiple Transactions एक ही Time पे चलती है मतलब Parallel Schedule की बात कर रहे है Serial में कोई Problem नहीं है Parallel में Problem है सबसे पहले Dirty Read क्या है Dirty Read का मतलब है Let's say Transaction T1, T2 T1 पहले आके Start हुई उसने एक ही Value को Read किया 100, उसमें उसने कुछ Change कर दिये Let's say Value कर दी 50 अब उस Changes को T2 ने Read कर लिया और उसने Change को क्या Read किया 50, अब वो 50 भी अपना काम कर गी मतलब उसने 50 को Let's say उसमें 50 में उसने कुछ भी 10 और कम कर दिये और ये Value रहेगी 40 और Commit होके चली गई अगर वो Commit होके चली गई और ये Future में जाके ये Transaction फेल होगी ऐसा Possible है, ये Case बनाई है Especially, तो अगर ये Future में जाके फेल होगी, तो हम क्या करेंगे हम इसको Roll Back कर देंगे अगर हमने इसको Roll Back कर दिया Obviously ये 100, ये 50 की कोई Validity नहीं है ये 50 का तो कोई मतलब भी नहीं है लेकिन अगर ये 50 को कोई मतलब नहीं है तो ये बिचारी T2 ये कौन से 50 value पे काम कर गई ये तो किसी गलत value पे काम कर गई तो इसको बोलते हैं क्या Dirty Read हाँ, अगर ये Transaction फेल नहीं होगी तो ये Cases specially बनाए है Then, Incorrect Summary स्टार्ट हुई, अब बीच में दूसरी Transaction ने कोई अपने Aggregate Functions स्टार्ट कर दिया मतलब इस Transaction ने स्टार्ट किया A is equal to, let's say A की value जो है वो initially thousand थी, यहाँ पे दिया हुए A की value initially thousand थी और इसने जो है वो A नहीं मतलब T1 ने read किया thousand, 50 minus कम कर दिया और 950 value कर दिया मतलब A की value 950 होगी इसने उस 950 को read कर लिया अब इसने उस 950 को read करके उसके उपर क्या perform कर रहा है average operation, average निकाल दि अब average क्या निकाल दि 983, average निकाल दि 983 और further आगे जाके यह क्या होगी, यह read of B B is equal to B plus 50 मतलब इसने जो है वो B की value read की thousand और उसमें जो है वो 50 जो है वो add करके और finally क्या बना दि value 1050, तो यानि यह जो बीच में read perform करके यह जो operation perform कर गया यह operation जो है वो गलत ही perform कर गया क्यूंकि A की value जो है वो initially thousand है इसने तो 950 read करके अपनी average निकाल दी, तो यह जो average आई है, यह क्या है गलत, तो incorrect summary problem जनली तब अकर होती, एक transaction start हो, दूसरी बीच में आके अपने aggregate functions जो है, वो perform कर रही है, next, lost update, lost update का मतलब क्या है, कि एक transaction start हो, let's say, select star product where id is equal to 1, और बीच में एक और transaction ने भी, let's say, उसी value को read कर लिया, अब इसने update कर दी quality 6, और इसने भी क्या कर दी, update quality 10, अब देखो, इसने जब quality, कुछी भी product की quality, let's say, उसने 6 कर दी, और उस पे इसको 5 like मिल गए, अब later on क्या किया, इसने उस quality को 10 कर दी, और later on इसको भी 5 like मिल गए, तो total product तो एक ही था न, product कौन सा था, जिसकी ID value 1 थी, तो ID value 1 वाला जो product था, total like कितने हो गए, 10, 5 T1 ने किये, और 5 इसने किये, लेकिन final में जब commit करेंगे, तो ये final, ये वाले जो है, वो क्या हो जाएंगे, loss, क्यों हो जाएंगे, क्योंकि इसके उपर हमने एक और T2 ने commit कर दिये, जैसी T2 ने commit किया, तो final quality क्या हो गई, 10, और like कितने हो गई, 5, बट like होने कितने चाहिए थे, like 10 होने चाहिए, तो ये कानी है, lost update की, मलब जो पहले ने changes किये, उस changes को दूसरे ने क्या कर दिये, और update कर दिये, तो पुराने वाले changes जो है, वो loss हो गई, इसने उसको 50 रीड कर लिया, और इसने जब दुबारा रीड किया, obviously ये क्या रीड करेगी 50, क्योंकि पहले इसने database से रीड किया, अब इसने जो ये changes किये, वहां से रीड किया, तो ये दो-दो बार values को read कर रही है, और दोनो बार ही अलग-लग values को read कर रही है, that is a unrepeated, although इसके बारे में ज़्यादा आपसे नहीं पूछा जाएगा exam में, बट आपको just for the sake of completion, की मलब ये सारा complete हो जाए, that's why I am discussing, ऐसी read of x, इसने भी read of x किया, then इसने delete कर दिया x की value को, मतलब, let's say, इसने starting में value read की 10, इसने भी क्या की read 10, और इसने, let's say, बार में क्या की value delete कर दी, x की 10, अगर इसने delete कर दी, obviously, ये भी क्या करेगी, उस value को delete करने की कोशिश करेगी, तो ये basically हम बोलते है, phantom read.